नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने नीमड़ा का पौधा लेकर आया हूँ। दोस्तों, यह पौधा नीम प्रजाति का है, जो नीम से काफ़ी मिलता जुलता दिखाई देता है। इसके पत्ते भी थोड़ा थोड़ा नीम के पत्तों से मिलते जुलते हैं, देख लीजिए। लेकिन दोस्तों, यह नीम नहीं है। हालाँकि इसके गुण धर्म जो है नीम के समान है। दोस्तों, यह भी पौधा भारतवर्ष में हर जगह मिलता है, लेकिन नीम से कम क्वांटिटी में मिलता है। दोस्तों, यह वृक्ष जो है करीबन 30 से 40 फुट की ऊंचाई तक पाए जाते हैं। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए, या जिस वृक्ष के नीचे मैं खड़ा हूँ, यह वृक्ष करीबन 30 से 40 फुट ऊंचा है। और ये देखिए दोस्तों, ये निमड़ा का फल है। निमड़ा का फल इस तरह से गोल गोल होता है और गुच्छों में लगता है, देखिए इस तरह से गुच्छों में लगता है, देख लीजिए, पहचान लीजिए। और पके हुए पत्ते जो है इस तरह से पीले पीले हो जाते हैं। तो आओ चलो दोस्तों, अब इसके फायदे के बारे में हम बात करते हैं कि आखिर यह किन किन बीमारी, किन किन रोगों में फायदेमंद है। तो दोस्तों, आयुर्वेद के मत अनुसार यह जो है कड़ू होता है। तो दोस्तों, यह अपने कड़ू स्वाद के कारण यह कीटाणुनाशक है, हर प्रकार के कीड़े वायरस को नष्ट करता है। दोस्तों, इसके ऊपर से हवा गुजर जाए तो हवा शुद्ध हो जाता है। इस तरह से यह नीम की तरह एंटीबायोटिक, एंटीसेप्टिक माना जाता है। दोस्तों, दांत, खाज, खुजली, एक्जिमा, अकवत, अपरस, अनेकों तरह के त्वचा रोग में यह काफी फायदेमंद है, इसे उपयोग किया जाता है। अगर किसी को त्वचा रोग है, दाद है या खाज है, तो इसके पत्ते को पीसकर पेस्ट बनाकर त्वचा रोग पे लेप किया जाए, इस्तेमाल किया जाए, त्वचा रोग जो है बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। दोस्तों, नीमड़ा के फली से तेल भी निकाला जाता है और यह तेल भी हर प्रकार के त्वचा रोग में इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ तक कि दोस्तों, बड़े-बड़े कंपनियां जो है साबुन बनाने में नीमड़ा के तेल का उपयोग करते हैं। दोस्तों, चेहरे के ऊपर अगर दाग धब्बे हैं, फोड़ा फुंसी हैं, पिंपल्स हैं, पिंपल्स के दाने हैं, तो उसके लिए भी आप नीमड़ा के पत्ती का पेस्ट उपयोग कर सकते हैं। इसके मात्र दो चार दिन के उपयोग में चेहरा बिल्कुल साफ हो जाएगा। दोस्तों, नीमड़ा के पत्ती के काढ़े से सड़े गले घाव को धोने से घाव जो है बहुत जल्दी सूख जाता है, इन्फेक्शन नहीं फैलता है।
दोस्तों, अगर दांत का रोग है, दांतों का मसूड़ों में सूजन है या मुंह से बदबू आता है तो मात्र इसके पत्ते को, पत्ते का काढ़ा बनाकर कुल्ला करने से दांतों का हर रोग ठीक होता है। तो दोस्तों, देख लीजिए, पहचान लीजिए, आयुर्वेद की दुनिया में हजारों सालों से इसे इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी हम यही समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.